दोस्तो अगर आप वैशनो देवी माता के पारे में पूरी जानकारी जानना चाते हैं तो इस वीडियो को पूरा एंड तक जरूड देखना और हमारे हिंदु धर में बताया गया है कि माता का भजन सुनने से पहले या फिर माता की पूजा करने से पहले हमें जै माता दी जरूर बूलना चाहिए तो आप लोग भी जै माता दी कमेंट बॉक्स में जरूर लिखना दोस्तो वैशनो देवी का विश्व प्रसित और प्राचिन मंदिर भारती राजी जम्मो अर्कस में की जम्मो शेकर में कट्रा नगर के समीट की पहाडियों परिस्तित है इन पहाडियों को त्रिकुटा पहाड़ी कहते हैं तो दोस्तो इस वीडियो के जरिये आपको माता वैशनो देवी की रोचर को और अंसने रहते हैं दोस्तो एक बार की बात है त्रिकुटा की पहाड़ी पर एक सुन्दर कन्या बैटी थी चिने देखकर भैरबनाथ उने पकड़ने के लिए दोड़े तबी वो कन्या वाई रोच में बदलकर त्रिकुटा परवत की और चरपड़ी भैरबनाथ ने उनका पीछा किया तबी माता की रक्षा के लिए महाँ पवन पुत्र हनुमान पहुच गए हनुमान जी को प्यास लगने पर माता ने उनके कहने पर धनुस से पहाड पर बाड़ चलाया और वहाँ से एक जलधारा निकली जिससे हनुमान जी ने अपनी प्यास बुजाई और उसी जल से माता ने अपने केश होई कहा जाता है मही पास में एक गुफा में माता ने नौ महीने तक तक पस्या करी और गुफा के बाहर हनुमान जी ने पहरा दिया फिर हुआ क्या भैरवनाथ भी कम नहीं थे वो वहां भी आधम के सभी एक सादू ने भैरव से कहा जिसे तू कन्या समझने की भूल कर रहा है वो आधिसक्ती मा जगतंबा है इसलिए उनका पीछा छोड़ दे भैरवनाथ तो अपने बात परी थे उन्होंने शादू की बात नहीं मानी तब माता कुफा की दूसरी ओर से मार्ग बना कर पहार निकल गए इस गुफा को गर्बजुन के नाम से जाना जाता है जहां मानी नौ महीने तक तपस्या करी अगर आप चैनल पर नहीं है तो वीडियो को सब्सक्राइब अवस्य करें दोस्तों अंत में माता ने नीवी का रूप धार्म कर लिया और भैरबनाथ को वापस जाने को कहकर गुफा में वापस चली गए पर भैरबनाथ नहीं माना और गुफा में प्रवेस करने लगा तब यह हनुआन जी ने भैरब को रोका आखिर में हनुआन जी ने भैरब को युद्ध के लिए ललकारा और दोनों का युद्ध हुआ किन्तों युद्ध का कोई अंत ही नहीं था ये देखकर माता वैशनवी ने महाकाली का रूप लेकर भैरवनाथ का बद्ध कर दिया दोस्तों कहा जाता है कि अपने बद्ध के बाद भैरवनाथ को अपनी भूल का पस्चताप हुआ और उसने मांसे च्छमा की भीक मांगी किंटो माता वैशनो भहरब की मन्सा जान दीती कि भहरबनाथ ने ये मोक्ष प्राप्दि के लिए किया था तब उन्ने ना केवल भहरबनाथ को भुनर जनम के चक्र से मुक्ती प्रदान की बल्कि उसे वदान देते वे कहा कि मेरे दर्शन तब तक पूरे नहीं माने जाएंगे जब तक कोई भक्स मेरे बाद तुम्हारे दर्शन नहीं करेगा इसलिए दोस्तों जो भी वैशनो माता के धाम जाता है वो वैशनो माता का दर्शन करने के बाद भैरबनात का दर्शन जरूर करता है तब ही उनकी पूजा पूरी मानी जाती है दोक्तों कमेंट बॉक्स में जैमाता जी लिखकर वीडियो को लाइक एंड सब्सक्राइब चरूर करना